नमस्कार, Australia Today में आपका स्वागत है और हमारे साथ है हेमा सरदेशाई शायद भारते गीत संगीत की दुनिया के जितने लोग हैं और जो उससे प्यार करते हैं, जो गीत संगीत को पसंद करते हैं वो हेमा सरदेशाई का नाम ना जानते हो ऐसा नहीं हो सकता हेमा जी, Australia Today में आपका स्वागत है बहुत-बहुत शुक्रिया जायजी, God bless you, thank you देखे, आप जिस जगहा से आती हैं, वो मेरा बड़ा पसंदीता है मैं हम जब भारत में थे, तो उससे बहुत दूर रहा करते थे मगर उसकी तरफ देखकर आहे जरूर भराते थे, गोवा, तो इक गोवा, तो इक गोवा से, I hail from Goa, I'm a Goan, so Indian Goan. गोवा से होने वाली महिला का क्या प्राइड है, क्या सा लगता है जब आप कोई कहते हैं, कि आरे भाई, मैं तो गोवा से आती हो, तो लोग कहते होंगे, Goa जाने का पड़ा मन है हमारा, तो नहीं, Goa ऐसा है कि वहाँ, मैंने, मुझे याद है जब I won the Grand Prix in Germany when I was still in college, you know, that time also मैंने कहा था, it's the land of love and song, there is so much of love in everybody's heart in Goa, I can't even begin to tell you. और आपकी सिंजर बनने के पीछे क्या गोवा की मिटी का और गोवा की फैनी का रस मिला हुआ है उसमें? बिल्कुल बिल्कुल हर गोवन गाता अच्छा है, आपने यहां पर हमारे टेंपल में या चर्चिस में जाके सुनना चाहिए, जब सारे या तो आर्ती वो कह रहे हैं, या हिम्स गा रहे हैं, तो सुनना चाहिए कितने मधूर और कितनी पॉफेक्ट आवाजे हैं. अगर मैं आप से पूछाँ कि आपके गाने की शुरुवात कैसे हुई, कैसे हेमा सर्देसाई सिंगर बनने की तरफ बढ़ी? Mare Pita Ji Bhare doctor थे, my mother was a beautiful housewife, so there was no singer in our family, but God wanted me to do a lot of His work. So I guess, मझे आप सिंगर बनके मझे जिनोंने भी सुना, उनोंने परेंस को कहा की she is going to shine out in the world. so you should do something about her music तो डॉक्टर साब की बेटी को डॉक्टर साब ने डॉक्टर बनाने की तरफ या कुछ पढ़ा लिखा की कुछ और करवाने की तरफ नहीं लगाया actually naturally doctor E की तरफ हूं doctor E means I have that thing to heal a lot of you know this to heal people and that's that's very very important for me so I have been at it trying to do my own kind of healings always और संगीत तो सबसे बड़ा healer है मेरे क्याल से जब आप अभी बात कर रही थी कि गोवा के मंदिरों में और चर्चेश की जो आवाज है शेहद बच्चों की शुरुआत वहीं से होती है तो आपके पास भी क्या कोई ऐसा मंत्र है क्या कोई ऐसी प्रातना है जिसे आप गुनगुनाती थी जहां से आपकी शुरुआत हो गई हो जब आप मन से दिल से गाते हो तो अब वो भगवान तक पहुंची जाता है आप कोई भी भगवान लोग में खुद को Hindu, Muslim, Christian सब मानती हूँ सो मेरे टीचर जो है Mrs. Sequeira, late Mrs. Sequeira उनोंने सिखाया हुआ बच्पन में जो गाना है वो सारे लोगो ने सुनना चाहिए है और हमेशा गुन गुनाना चाहिए it's like a, you know, it's like a mantra for everybody to be happy and I'll sing it for you Sing your way home at the close of the day Sing your way home drive the shadows away smile every mile for wherever you go it will brighten your road it will lighten your load if you sing your way home wow, if you sing your way home वहाँ एक और बात है आपने शुरुवात की और कुछ थोड़ा बात Bollywood की तरफ भी देखा, वहाँ भी कुछ गाया मगर ऐसा अकसर देखा जाता है जो गोवन आर्टिस हैं वो बहुत ही ख्लासिकल वो Bollywood का मुँ छोड़ देते हैं वो कहते हैं कि हमें Bollywood बहुत ज्यादा पसंद नहीं है जो हम अपना काम करते हैं वो हमें ज्यादा पसंद है ऐसा क्यों हो रहा है Actually ऐसा कुछ नहीं है Bollywood तक पहुंचना आसान नहीं है मुझे भी बहुत सारी तकलीफे हुई, अच्छे लोग भी हर जगे होते हैं, बुरे लोग भी हर जगे होते हैं, कभी-कभी बुरे लोग ही मिलते हैं, जब ताइम आता है तो अच्छे लोग भी मिलते हैं, तो कास्टिंग काउच जो है, जो Me Too movement है, वो आज उसको Me Too movement बोला है, बोला जाता है, मैंन वो कभी का शुरू किया था बीस बरस पहले तो I happen to be one of the social activists of Goa also and India and Save the Girl Child के लिए media ने मुझे किताब दिया है ambassador for the girl child I humbly do as much work as I can लेकिन उस वक्त भी जो हो रहा था casting couch का तो मैंने आवाज उठाया था और वो इजट आज तक मैं अपने साथ लेके चलती हूँ करीब अगर मैं गलत नहीं हो तो वीच साल पहले आपने वो आवाज उठाई थी किस तरह से शोशन होता है Bollywood में चाहे वो singles हो या कलाकार हो उन दूसरे तो क्या वीच साल में कुछ बदल पाया है क्या वीच साल में कुछ बदलाव आया है Tekho Me Too movement jo hai it's it's not it's it's very clearly you cannot blame see when it comes to can i blame anybody uh if with the me too movement if if i am not relenting nobody's forcing you see there's a big question mark in the me too movement nobody is forcing you nobody is pawing you nobody is molesting you at least 99 nobody does that they give you an offer it's up to you to say yes or no so if you say yes you're equally at fault you can't blame the man wow you're saying that but there's a situation like that when a man is so broken and in the difficult times when that offer which you're saying is that offer you might be able to yeah correct very nice very nice i like that yeah you can't blame is different you can't blame somebody alone in in the me too movement but at the same time it is wrong why are you doing this just because somebody is talented somebody is coming to you and you when you have a specific sex object you can give us what can we sexually do how can it be wrong so in a way me too movement is right but if you see if both are if if it's going on then both are uh you know the woman and man are at fault because why if emma sardesai did not accept these overtures these uh these offers of uh of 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 you know the cheapest possible thing i never relented to anything why can't you say no there is a divine who took care of emma sardesai should have confidence in yourself and what has been bestowed upon you by the divine more than hundred songs in bollywood most of the songs super hits fair enough um this baat ko mein agree karta hon ki aapke paas uh uh chale usse chho offer ko chho de ne ka aik hafsa hota ya magar uh may ye baat bilkul barabar se stress karna chao ga ki baat baar hum us privilege se nahi aate us privilege background se nahi aate jamb humare paas hume aisa lagta ho ki maus offer ko chhoď sakta hon ya chhoď sakti hon nahi i would like to i would like to uh uh you know what is uh uh konsa background may konsa background may kya super rich background se nahi you know if i can put my foot down and say no you can say no to you there are other things you can do in life you don't have to go and sing and someday that if you believe in your faith and believe in the divine this is the most difficult thing for a human to do sabse sabse jo kathen thing hai karne ke liye human koi wo faith hai aur humara faith agar bar karar ho aap mountains ko there is a true saying you can move mountains with your faith i have proven it so you can do it what is the thing what what is your majburi na bolne mein kitna time lagta hai aap us us ke taat us us dillat ke saath so rahe ho raat kaise so sakte ho paap us dillat ke saath aapne finally kuchh galat kiya hai jab aapke humara joh ek aurat ka let's say man and aurat let's speak about aurat can we just let anybody touch our bodies aren't our bodies a temple and when you allow somebody beyond your wish to touch it how much are you abusing yourself forget the other person abusing you and for what you can't do something else in life aur kuch nahi kar sakte itani kya majburi hai bhukke payase ho kisi or i mean if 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 that's if that's the thing again i say wo bhi hai jo ho ra hai jo offer hai wo pilkul galat hai absolutely blasphemously a crime but at the same time aap bhi when you succumb to it aap galat ho very strong words hai ma ji Ah ahh aapne aapne os all quan saamna kiya usa os compare olah aapne terms may kama kia aap awe false forward karat %em 20 22 men 的人 young aaptrends ooo spends hour see वो आवाज उठाते भी हैं, कही बार जैसे आप कह रही हैं, बाद में उठाते हैं, आप कैसे help करती हैं, कैसे खड़े हो पाती हैं, कैसे कहती हैं, क्या कहती हैं? अजय, अगर मैंने आपको भूला, बादल पे पाउ मेरा जो गाना है वो हुआ था, you know, and it was, it is still number one in inspiration in India, बादल पे पाउ है चटे इंडिया, and तभी मेरा मतलब, I was right, right on the top, because बादल पे पाउ है is huge, like आवारा भावरे, my other song that is still the most loved, इतना बड़ा गाना, और मुझे जब बुलाया गया तभी, पहले हम लोग जब six or seven singers होते थे, फिर हम हो गए, कितने सारे singers, क्योंकि Indian Idol, और ये सब reality shows से बच्चियां कितनी आई, और मुझे Save the Girl Child Ambassador बोलते हैं, पहले से में भी fame यार, power यार money की मौताज नहीं थी, और कभी न गाने के लिए, और मुझे देखा कि नव दस लड़कियोंने पहले गाया है, और उन्होंने मुझे बोला कि वो गाने के लिए, उस्टूडियो के जो शक्स थे, उन्होंने मुझे बोला क्या कुछ नहीं किया उन लड़कियोंने आपके साथ कंपीट करने के लिए, ये जिन्होंने कहा, sorry, मैं फेम या पैसों की महताज नहीं हूँ, मैं नहीं देख सकती कि मुझे साथ कंपीट करने के लिए ये लड़कियां ये गलत काम कर रही हैं, तो मैं इस इंडस्ट्री में और नहीं काम कर सकती, and I moved away, you know, I moved away, that is me, but God took me straight to Hollywood, so divine is there, I mean recording a song with the publisher of Ed Sheeran's Shape of You, he won the Grammy Award as a publisher for Shape of You, none other than the music mogul of Hollywood, Tony Mercedes के साथ मैंने काम किया, और उनोने, Jay, you must hear, in New York, when at the press meet, this was recorded in LA, in a studio where late Michael Jackson himself recorded his songs, and another Grammy Award winner of Shrek movies, he recorded this song, Jared Lee Gosselin, and उनोने जब New York में बोला की, Hey Masar Dasai, she's not only a magnificent singer, she's a great human being, and I respect her, when he said this, this for me is my Bharat Ratna, that I carried the respect right up to Hollywood. चल आपने हालिवोड की बात किया, दोनों के वोर्क कल्चर में आपको क्या डिफरेंस लगता है, और क्या हम एक दूसरे से क्या अड़ॉप्ट कर सकते हैं दोनों? अरे हमारे इंडियन वाल्यूस कितने हुचे हैं, अभी तो वो सारे दुनिया में वापस पहलना चाहिए, जो, you know, सदियों सदियों पहले था, जो सब मिटा दिया गया, because people wanted to make money, so they made religions, you know, I'm a very strong statement from me, जो लोगों को पैसे बनाने थे, तो लोगों को सेपरेट कर दिया, अलग-अलग धर्म कर दिये, हम सब एक ही हैं, ये हिंदू करके भी धर्म थोड़ा ही हैं, it's a way of life, and that way of life is, you don't call it Hinduism, it's not a religion, it will be again spread across the world, I can see it happening, that will be the saving of earth. That's very nice, Kheema ji, आप बिलकुल मन करता है कि आपसे बात करते रहों, I want to, Jay, I know we don't have time, but I'd like to tell you that my, I am fortunate to have, to be a devotee of His Holiness Shri Shri Ravi Shankar ji, whose dream is one world family and smile on every face, no borders in the world, sab ek ho jayen, इसी को कहते हैं, आपने इतना नाम लिया है, मैं आपसे अंत में इतना जरूर कहूंगा, अगर ये महीना भी बड़ा पायस है, सावन का, बगवान शंकर का महीना है, if you could recite something for our listeners, जो भगवान शिवक की इस्तुति हो, to end the interview, that will be great. I will start with a thing for Guru and I will definitely sing that. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru साक्षा, परा ब्राम्हा, तसमे श्री श्री गुरुवे नाम्हा, Then I will sing a song for Shiva. Shiva Om Namah Shivaya Shiva Om Namah Shivaya Haro Om Namah Shivaya Shiva Om Namah Shivaya Namah Shivaya नमाश शवाया नमाश शवाया नमाश शवाया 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 श तेमा जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमसे बाक्षीत करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, thank you so much. शुक्रिया जै, God bless you always, rock on, shine on.